चलिए अगले सवाल पे, हाँ ये भी पढ़ लेते हैं। कहता है सर एक्स के पास residential house property, it has two equal identical unit. Again sir identical unit का आ गया, दो आइडेंटिकल यूनिट कर लेते हैं, अभी बताएगा एरिया। यूनिट वन सेल्फ ऑक्यूपाइड बताया ही नहीं, तो हम मान लेते हैं दो आइडेंटिकल यूनिट हो गया। यूनिट वन है ये और ये यूनिट, ये एसओ हो गया, आगे बताएगा वो। X and for the residential purpose unit two rent being let out for the, तो ये हो गया एलओ, और इस let out को कहता है rent of two month could not be recovered, unrealised rent हो गया। Municipal value of the property 130, standard rent आपका दे रखा है, फेयर रेंट भी दे रखा है, म्युनिसिपल वैल्यू भी दे रखा है 12% which was paid by X municipal tax को। X other expense of the various being the repair किसी काम का नहीं, इंश्योरेंस किसी काम का नहीं, इंटरेस्ट ऑन बोरोइंग एक आठ को कंस्ट्रक्शन और इंटरेस्ट आपका कहता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोरोड एक एक दो हजार आठ को फॉर द कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी, और ये था हमारा कितने का प्रॉपर्टी, 5 लाख का। अब देखिए यहाँ पे बात है construction the property rupees 5 lakh. अब सबसे बड़ी समस्या ये है इस सवाल में, चलिए हम आगे पढ़ेंगे तो अभी क्लियर करेंगे इस सवाल को कि क्या चीजें पॉइंट है। Find the income assessment year, ये अज्यूम इसका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज भी है। हालाँकि सवाल इस टाइप का हमने कर लिया है, फिर भी हम इसको कर लेते हैं। चलिए सर यूनिट 1, अगर हम यूनिट 1 की बात करें तो टेंशन खत्म। क्यों टेंशन खत्म सर? सेल्फ ऑक्यूपाइड। और यूनिट टू, टू। अब सबसे पहले एग्जाम में कुछ बातों का ध्यान रखना है। अब आपको कैसे पता चला यूनिट 1 कितने परसेंट है, यूनिट 2 नहीं पता, तो आप क्या करोगे, ऐसे सब, ऐसे सवाल के अंदर आप इसको दो हिस्से में बांटोगे ही बांटोगे और दूसरा कोई चारा नहीं है। इसके लिए आपको नोट देना होगा कि हम मान रहे हैं कि दोनों यूनिटिकल इक्वल है या 50-50% एरिया है। अब स-, हर किसी चीज को 50% एरिया में डिवाइड कर देते हैं। कहता है हमारा कि यहाँ पे, आ, म्युनिसिपल वैल्यू है हमारा 1.30, तो कितने आ जाएँगे। इसके बाद कहता है स्टैंडर्ड रेंट और फेयर रेंट, तो एफ आर है 1.40, और स्टैंडर्ड रेंट है हमारा एक पच्चीस, तो ये आ जाएगा हमारा। तो सर यहाँ पे एक्सपेक्टेड रेंट निकल के आ जाएगा। यूनिट वन के लिए तो जीरो ही रहेगा, सेल्फ ऑक्यूपाइड है यूनिट टू के लिए। अब यहाँ पे ए ट्रिपल आर ले लेते हैं। कहता है सर यूनिट को हमने घर किराए पे छह हजार रुपये महीने पे दिया था और इनटू में अब कहता है दो महीने का किराया नहीं मिला है ना, तो कितने हो गए साठ। तो सर अब यहाँ पे हम क्या लेंगे, अगर देखा जाए दो महीने का किराया हमें मिला नहीं है तो एक्चुअल देखा जाए तो हमें लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे सेल्फ ऑक्यूपाइड का केस है क्या, नहीं है। पिछले वाले सवाल में सेल्फ ऑक्यूपाइड का केस था। अब यहाँ पे आप पूरे साल का कैलकुलेट करके देखो कितना बनता है सर। पूरे साल अगर किराए पे रहता है तो बहत्तर हजार बनता, लेकिन हमने दो महीने का माइनस कर दिया तो अब जो जीएवी आएगा हमारा बताइए क्या आएगा, साठ या बासठ पांच सौ, साठ माइनस कर देंगे सर, और ये जीएवी आएगा जीरो, इसके लिए खत्म। कहता है municipal tax 12% percent which was paid by 12% percent है, तो 12 परसेंट what, 12 परसेंट आपका इसी का होगा एमवी का। तो आप एमवी का अगर निकालते हो तो 130 का आपका हालांकि 12 परसेंट होता है, तो सर 130 का 12 परसेंट वो दोनों के लिए होगा ना, तो दोनों के लिए इसका हिस्सा निकाल लेंगे एमटी का, कितना बनता है 130 का 12 परसेंट निकालिए, पंद्रह छह सौ, पंद्रह छह सौ का फिफ्टी परसेंट ले लेंगे ना, हाँ ट्वेल्व परसेंट है, नाइन्टी थ्री, पंद्रह हजार पाँच सौ, और हाफ एरिया का बांट दो इसको टू में, तो टू में जब इसको बांटेंगे तो कितना, पंद्रह छह सौ है, कितनी बार गलत हो गया ये, अब इसको हाफ में बांटो, बस सिंपल सी बात है। अब कहता है interest on capital, interest on capital borrowed on एक एक दो हजार आठ for construction the property, property को कंस्ट्रक्शन करने के लिए इसने पांच लाख रुपए का इंटरेस्ट इंटरेस्ट पेड कर दिया है। अब यहां पे सवाल होता है सर आपका ये टोटल इंटरेस्ट है या सिर्फ उसी साल का इंटरेस्ट है या प्री कंस्ट्रक्शन का इंटरेस्ट है या फिर प्री कंस्ट्रक्शन का इंटरेस्ट है। पहले यहां तक देखिए समझ में आया।
यहाँ पे सवाल क्या आता है हमारा, इंटरेस्ट कब का है ये? क्वेश्चन में कुछ क्लियरिटी है क्या? नहीं है। तो आपको यहाँ पे क्या देना पड़ेगा सर? नोट देना पड़ेगा। यहाँ पे अजम्पशन और नोट। नोट क्या देना पड़ेगा सर? यहाँ पे सिंपल सी बात है, नोट देंगे कि ये हमारा इसी साल का इंटरेस्ट है। किस साल का है? करंट ईयर के लिए। तो नोट एक हो गया, एक नोट टू भी दोगे। तो सर करंट ईयर का अगर इंटरेस्ट हुआ तो सबसे पहले तो हम निकाल लेते हैं एनएवी, फटाफट निकालते जाइए, माइनस ट्वेंटी फोर ए, फिर माइनस ट्वेंटी फोर बी। सवाल में पूछता क्या है? इनकम फ्रॉम, हाँ, इनकम, फाइंड आउट इनकम बताना है, अब तो हो ही गया, ए बताइए। और यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि सेल्फ ऑक्यूपाइड तो आधा आधा बांटेंगे तो ढाई लाख। और दूसरे का बताइए क्या, इसका बताओ ना, बावन, अब इसका थर्टी परसेंट, पंद्रह। अब देखिए ट्वेंटी फोर बी मिलेगा, ये सेल्फ ऑक्यूपाइड है, ये लेट आउट है, दोनों के हिस्से में आधा आधा चला जाएगा, ढाई ढाई लाख। लेकिन आपको पता है, याद है सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में लिमिट रिस्ट्रिक्टेड था, कितना था? तो यहाँ पे हम दो लाख ही लेंगे क्योंकि ढाई लेना था लेकिन हम ले नहीं सकते, तो कितना लेंगे? तो यहाँ पे कितना लेंगे, यहाँ पे कोई लिमिट ही नहीं है तो यहाँ पूरे ले लेंगे ढाई लाख। तो यहाँ पे दो लाख माइनस का आ जाएगा, और यहाँ देखिए कितना माइनस आता है।
दो लाख तेरह हज़ार चार सौ।
टोटल इनकम भी डिटरमाइन करने के लिए मैं तैयारी कर रहा था, दो लाख चार सौ साठ। तो सर ये एचपी की इनकम अगर मैं, मैं पूछूँ ना एचपी की इनकम, तो सर एचपी वन से भी लॉस है ढाई लाख दो लाख का, और एचपी टू से भी लॉस है हमारा दो तेरह, तो टोटल लॉस बता दीजिए। ये लॉस आ गया ना, loss from HP, loss from HP कितने, चार लाख चार सौ साठ, ये लॉस है। अब अदर सोर्स से इनकम है तो सर टोटल इनकम आ जाएगा, क्या होगा ये लॉस, ये लॉस है। समझ में आई बात? बिल्कुल समझ में आ गई आपको बात।
यहाँ पे हमने अजम्पशन वगैरह सब कुछ समझ में आ रहा है। क्या जो हमारा यहाँ पे वैकेंसी था, अनरिकवर्ड रेंट था, हमने क्या माना गवर्नमेंट ने इसको अप्रूव्ड कर दिया है, यही माना है। अगर हम ये मान लें कि गवर्नमेंट ने अप्रूव्ड नहीं किया है तो क्या होगा आंसर में बदलाव? अगर गवर्नमेंट अप्रूव्ड नहीं करेगा तो हमें यहाँ पे इन दोनों में से क्या लेना पड़ जाएगा, हायर लेना पड़ेगा, तो उसके हिसाब से हो जाएगा। तो इसके दो आंसर यहाँ पे बन सकते हैं। एक तो जहाँ पे हमने अजम्पशन लिया कि हमारा अनरियलाइज रेंट गवर्नमेंट ने अप्रूव्ड कर दिया है, तब तो हम लोअर लेके चलेंगे। अगर गवर्नमेंट डिनाई कर दे, बोले भैया हम नहीं मानते अनरियलाइज रेंट, तुम्हें किराया मिला होगा, हमारा तो हिसाब से बासठ हजार पांच सौ बनता है और तुम्हारे हिसाब से बनता है कितना, साठ हजार तुम गिन रहे तो हम तो बासठ पांच सौ पे ही आपसे क्या लेंगे, टैक्स लेंगे। तो उस केस में आपके जैसे कि सवाल में मैंने कहीं करा हुआ भी है कि बासठ पांच सौ से भी आपका सारा सॉल्यूशन किया जा सकता है, तो थोड़ा डिफर आएगा। कह रहे हैं कि अनरियलाइज रेंट इज माइनस क्यों नहीं करा, अनरियलाइज रेंट माइनस क्यों नहीं किया, देखिए मैं बता देता हूं, मैंने करा है माइनस, बस दिख नहीं रहा। नॉर्मली हमारा किराए पे मकान था छह हजार इंटू में बारह, और इसमें से दो महीने का किराया नहीं मिला, दैट इज हमारा बारह हजार। तो आप जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका साठ ही आएगा, देखिए ठीक है सर। इंटरेस्ट वाला, आ, इंटरेस्ट वाले के अंदर क्या है कि इंटरेस्ट टोटल दे रखा था, पहले हम निकालते थे प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड सभी चीज का, यहाँ पे इंटरेस्ट टोटल दे रखा था तो इंटरेस्ट कैलकुलेट करके हमने आधा आधा, मतलब कैलकुलेट करके दे रखा था, हमने आधा आधा बांट दिया। तो अगर आपकी अभी बीच में ज्वाइनिंग है तो पूरा देखना होगा। इंटरेस्ट वाले केस में मैंने बताया था सेल्फ ऑक्यूपाइड के केस में आपको दो लाख मैक्सिमम डिडक्शन मिल सकता है, इसलिए ढाई ना देके मैंने दो दिया है, बाकी को ढाई दे दिया क्योंकि वहां पे लिमिट है ही नहीं।